Hello friends, welcome back to my channel fashion focus. Aaj ki video में मैं आपके साथ शेयर करूंगी इस साल की Most Trending Pleated Kurti के design जो I hope आपको पसंद आएंगे। इस टाइप की प्लेटेड कुर्ती इस टाइम फैशन की दुनिया में सबसे ज़्यादा ट्रेंड में है। यह कुर्ती देखने में जितनी सुंदर लगती है, पहनने में उतनी ही स्टाइलिश और कंफर्टेबल भी होती है। मार्केट में आपको इस टाइप की कुर्ती के एक से बढ़कर एक डिज़ाइन मिल जाएंगे, लेकिन अगर आप अपने लिए प्लेटेड कुर्ती को स्टिच करवाना चाहती हैं तो आप हमारी इस वीडियो को एंड तक पूरा वॉच करें। इस वीडियो में आपको प्लेटेड कुर्ती के सिंपल और बहुत ही सुंदर से डिज़ाइन देखने को मिलेंगे, जिन्हें आप अपनी पसंद के फैब्रिक से स्टिच करवा सकती हैं। आप प्लेटेड कुर्ती स्टिच करवाने के लिए डिफरेंट टाइप के फैब्रिक का यूज़ कर सकती हैं। आप कॉटन का प्लेन या प्रिंटेड फैब्रिक यूज़ कर सकती हैं या आप जॉर्जेट का फैब्रिक भी यूज़ कर सकती हैं। फैब्रिक खरीदते टाइम आप कलर पर भी ज़रूर फोकस करें। एक सुंदर से कलर का फैब्रिक आपकी कुर्ती को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने में आपकी हेल्प करेगा। इस वीडियो में आपको प्लेटेड कुर्ती के डिफरेंट टाइप के डिज़ाइन देखने को मिलेंगे, जो बिल्कुल नए और ट्रेंडिंग डिज़ाइन है। जो भी डिज़ाइन आपको पसंद आए आप उसे अपने लिए सेलेक्ट कर सकती हैं और उस डिज़ाइन से आइडिया लेकर आप अपने लिए एक सुंदर से डिज़ाइन की प्लेटेड कुर्ती रेडी करवा सकती हैं। आप प्लेटेड कुर्ती को डिफरेंट टाइप के बॉटम के साथ वेयर कर सकती हैं। आप इसे पैंट प्लाजो, सर्कल प्लाजो या जीन्स के साथ वेयर कर सकती हैं। यह कुर्ती इन सभी बॉटम के साथ स्टाइलिश लुक देती है। प्लेटेड कुर्ती की खास बात यह है कि इन्हें हर एज की लेडी आराम से पहन सकती हैं। आप इन्हें किसी पार्टी फंक्शन में, कॉलेज में, ऑफिस में या आउटडोर पर पहन सकती हैं। इस टाइप की ड्रेसेस को फॉलो करके आप अपने लिए एक अच्छा लुक रेडी कर सकती हैं। कुर्ती सभी लड़कियों का फेवरेट आउटफिट होता है और आजकल की सेलिब्रिटीज़ भी इस आउटफिट को वेयर करना काफ़ी ज़्यादा पसंद करती हैं। अगर आप भी कोई नए डिज़ाइन की कुर्ती अपने लिए स्टिच करवाना चाहती हैं तो आप इस टाइप की प्लेटेड कुर्ती को स्टिच करवाने के बारे में सोच सकती हैं। इस वीडियो में आपको सभी तरह के सेलेक्टेड डिज़ाइन दिखाने की कोशिश की है। I hope आपको इस वीडियो के डिज़ाइन पसंद आए और इन डिज़ाइन से आपको काफ़ी अच्छे आइडियाज़ मिले। Video pasand aay to इस वीडियो को like ज़रूर करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें।